आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें बोला गया कि z equals to R square plus X C minus X L का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट होता है। तो क्वेश्चन में बोल रहा है give phase relationship of current and voltage. ठीक है, तो ये इक्वेशन देख के हमें क्या पता चल रहा है कि एक एसी सप्लाई का इक्वेशन है। ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फेज डायग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम फेज डायग्राम ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे एक्सी क्या है, ये है कैपेसिटिव रिएक्टेंस, एक्सएल क्या है इंडक्टिव रिएक्टेंस, और आर है हमारे पास रेजिस्टेंस, और जेड है हमारे पास इम्पीडेंस। ठीक है, तो यहाँ पे आप जब देखोगे तो सपोज करो ये हम क्या लेते हैं, करंट का डायरेक्शन लेते हैं आई। ठीक है, तो जो voltage drop across inductance होता है, ठीक है, या फिर एक्सएल की जो लाइन होती है, वो क्या करता है कि आई को लीड करता है बाय पाई बाई टू एंगल से। ठीक है, तो ये वी एल हो जाएगा। सिमिलरली जो कैपेसिटिव कैपेसिटेंस के अक्रॉस voltage ड्रॉप होता है वो क्या करता है, लैग करता है करंट को बाई 90 डिग्री। ठीक है, तो वी सी हो जाएगा और ये एक्स सी हो जाएगा। ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि ये जो हमारे पास वी एल है और ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं। ठीक है, तो हम कैलकुलेशन को थोड़ा इजी करने के लिए हम क्या करते हैं, V L minus V C को इधर शो कर देते हैं और X L minus X C को सिमिलरली वो भी अपवर्ड डायरेक्शन में दिखाते हैं, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है तो हम इस तरीके से दिखा सकते हैं। ठीक है, तो जो नेट इम्पीडेंस होगा जेड, ठीक है, ये देखिए फेज रिलेशनशिप की बात करें तो फेज रिलेशनशिप क्या होगा वो हम देखते हैं। तो सपोज करो ये नेट जो इसके इम्पीडेंस होगा वो क्या क्या हो जाएगा, ये हो जाएगी नेट इम्पीडेंस। ठीक है, अब ये हो गई और ये हमारे पास क्या आ जाएगी, this line will be equals to आ जाएगा हमारे पास एक्सएल माइनस एक्सी की लाइन हो जाएगी, ये एक्चुअली वर्टिकली अपवर्ड होगा। ठीक है, एक्सएल माइनस एक्सी हो जाएगा और ये जो एंगल होता है फाई, इसको हम लोग बोलते हैं फेज एंगल। और सिमिलरली ये जो एक्सएल माइनस एक्सी होती है तो इसी के अलोंग voltage भी ड्रॉप होता है, जिधर हमारे पास रेजिस्टेंस आएगा उधर ही voltage ड्रॉप होगा, तो V L minus V C की लाइन भी यही हो जाती है। ठीक है, और ये हो जाती है वी आर की लाइन और ये हो गया हमारे पास रेजिस्टेंस। ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिए कि ये जो फाई है, ठीक है, हमारे पास क्या बोला, phase relationship of current and voltage, तो नेट इम्पीडेंस इस डायरेक्शन में आएगा जेड, तो जेड की वैल्यू यहाँ से आ जाती है R square plus XL minus X C का स्क्वायर। सिमिलरली आप देखो कि इसी के अक्रॉस नेट voltage ड्रॉप भी आता है और वो किसके बराबर होगा, अगर ये वी आर है और ये V L minus V C है तो ये किसकी इसकी रिजल्टेंट क्या आ जाएगी, वी आर का square plus V L minus V C का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये अगर नेट voltage का लाइन है तो और करंट का लाइन तो इसका फेज अगर फेज एंगल फाई है तो ये हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, देखो कॉस फाई इक्वल्स टू क्या लिखोगे, कॉस फाई इक्वल्स टू लिखोगे आर बाई जेड।
ठीक है, आर बाई जेड। तो एक रिलेशनशिप तो ये हो गई फेज एंगल। यहाँ पे फाई फाई को ही हम लोग बोलते हैं फेज एंगल, ठीक है, जो हमें फाइंड करने के लिए क्वेश्चन में बोला गया है, ठीक है। और किस टर्म में ये हमारे पास दे रखा है तो इन्हीं टर्म्स में हमें फाइंड करना है। तो एक तो आर बाई जेड हो गया, और इसको आर बाई आप root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर भी लिख सकते हो। और इसका एक और टर्म आप क्या लिख सकते हो, टेन फाइव के टर्म में भी लिख सकते हो। तो जब टेन फाइव लिखोगे तो टेन फाइव इक्वल्स टू क्या लिखोगे, तो टेन फाइव इक्वल्स टू आप X L minus X C upon R लिखोगे, ठीक है। और यहाँ से फाइव की वैल्यू कितनी आ जाएगी, tan inverse X L minus X C upon R. तो जिस टर्म में आप चाहो उस टर्म में इसे लिख सकते हो, ठीक है। तो यही फेज रिलेशनशिप होगा करंट एंड voltage का, क्योंकि नेट करंट तो इस डायरेक्शन में हो गया, नेट voltage इस डायरेक्शन में आ जाएगी और इसका फेज एंगल ये हो जाएगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।